गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग NCERT History का जो चैप्टर एट है, क्लास एट का, उसको पढ़ रहे थे। यह मुख्य रूप से क्या है, भारत में शिक्षा में जो सुधार अंग्रेजों ने किया और उसके जवाब में कुछ भारतीय भी आ गया है, जैसे कि शांति निकेतन का नाम आएगा, उन सब के बारे में इसमें पूर्ण अध्ययन कराया जाएगा। इसी का हम लोगों ने पार्ट वन यानी इसमें लगभग आधे चैप्टर को हम लोग इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं और उसे आगे आज हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले एक बात की, हमारा चैनल अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, अगर NCERT का कोई भी हिस्ट्री का सब्जेक्ट हो, जैसे सिक्स सेवन एट जब तक इतना पढ़ा चुके हैं, उसका अगर वीडियो चाहिए तो हमारे जो यह वीडियो है इसके ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में खोजिएगा तो हमें मिल जाएगा। साथ ही Geography, Geography में हम लोग कुछ ज़्यादा पढ़ा चुके हैं, उसमें class six seven eight nine ten का कुछ चैप्टर और इलेवन, इलेवेंथ में भी अभी दूसरे में है, प्रायोगिक Geography में है, इतना पढ़ाया जा चुका है हमारे चैनल पर। उसका भी अगर वीडियो चाहिए तो इसके ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में खोजिएगा तो मिल जाएगा, उसका हमने Link दे दिया है। इन्हीं सब बातों के साथ शुरू करते हैं। स्थानीय पाठशाला का क्या हुआ? पहले जब अंग्रेज आए तो उन्होंने कहा कि अब हम देसी जो शिक्षा व्यवस्था है यह तो बहुत ख़राब है अंग्रेजों की नज़र में। पहले तो उन लोगों को अपने में ही विवाद हो गया कि ये अब कैसे पढ़ाएँ, प्राच्य शिक्षा व्यवस्था करें यानी यूरोपियन शिक्षा व्यवस्था, या जो यहाँ पर जो चले आ रहा है गुरुकुल वाला इसी को छोड़ दें। लेकिन अंततः फैसला हुआ कि अंग्रेजों ने कहा कि नहीं, उनको तो कंपनी था, व्यापारिक कंपनी, तो उसको तो अपने हित का ही फ़ायदा सोचना था, उसको यहाँ के कल्चर यहाँ के सिस्टम से क्या मतलब। तो उसने कहा कि हमको ये अंग्रेजी ही सिखाएंगे, उससे क्या होगा कि अंग्रेज़ों को सस्ते दर पर कर्मचारी भी उपलब्ध हो जाएंगे और साथ ही जो यहाँ की जनता होगी वह भी अंग्रेज़ों की भक्त हो जाएगी। इसलिए उन्होंने अंग्रेजी को ही माध्यम बनाया। और यहाँ के जो शिक्षण संस्थाएं थे उनको उन लोगों ने कहा कि यह अंधकार का मंदिर है, इसको इसी तरह क्षरण होने के लिए छोड़ दिया। यहाँ देखिए क्या हुआ, यहाँ देखिए, क्या आपको कुछ अंदाज़ा है कि अंग्रेज़ों से पहले यहाँ बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जाता था? ऐसा थोड़े है कि अंग्रेज आए तभी पढ़ना लिखना शुरू हुआ, उससे पहले नहीं, यहाँ के लोग, यहाँ के बच्चे नहीं पढ़े लिखे थे। क्या आपने कभी सोचा है कि उस समय बच्चे स्कूल जाते भी थे या नहीं? अगर स्कूल थे तो ब्रिटिश शासन के तहत उनका क्या हुआ? तो देखते हैं, यहाँ देखिए, ये ग्रामीण पाठशाला का यह पिक्चर है। यह फ्रांसवा साल्विन नामक डच पेंटर द्वारा बनाया गया चित्र है। फ्रांसवा अठारहवीं सदी के आखिर में भारत आए थे। अपने चित्रों में उन्होंने लोगों के दैनिक जीवन को दर्शाने का प्रयत्न किया है।
विलियम एडम की रिपोर्ट। 1830 के दशक में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दौरा किया। कंपनी ने उन्हें देसी स्कूलों में शिक्षा की प्रगति पर रिपोर्ट तैयार करने का जिम्मा दिया। एडम ने जो रिपोर्ट तैयार किया वह बहुत ही दिलचस्प है। देखिए क्या है, एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाख से ज़्यादा पाठशालाएँ हैं। ये बहुत छोटे छोटे केंद्र थे, यानी प्राइमरी कहिए इसको, जिनमें आमतौर पर 20 से ज़्यादा विद्यार्थी नहीं होते थे। फिर भी इन पाठशालाओं में पढ़ने वाले बच्चों की कुल संख्या काफ़ी बड़ी, यानी 20 लाख से भी ज़्यादा थी। ये पाठशालाएँ संपन्न लोगों या स्थानीय समुदाय द्वारा चलाई जा रही थी। कई पाठशालाएँ स्वयं गुरु द्वारा ही आरंभ की गई थी। मतलब जो उस समय का जो समाज था वह शिक्षित था समाज, वो समृद्ध था समाज, तभी तो समाज ने इस तरह की व्यवस्था लागू कर रखा था। बिना सरकार के सहायता से भी यहाँ के वे स्कूलें चला करती थी। यानी कि अगर कोई गांव है, गांव में अगर 100 घर है और एक पढ़ा लिखा व्यक्ति है तो वह स्कूल खोल देगा, और जो भी 100 घर के जो बच्चे जाएंगे इसमें पढ़ने, वो क्या होगा, उन बच्चों के साथ उन बच्चे हैं वे अपने माता पिता से हर शनिवार के शनिवार के दिन कुछ टीचर के लिए यानी गुरुजी के लिए कुछ ले आएंगे, जिससे गुरुजी का भी कामकाज चल सके। शिक्षा का तरीका काफ़ी लचीला था। आज आप जिन चीज़ों को स्कूलों से उम्मीद करते हैं उनमें से कुछ चीज़ें उस समय की पाठशालाओं में भी मौजूद थी। बच्चों की फीस निश्चित नहीं थी, छपी हुई किताबें नहीं थी, पाठशाला की इमारत अलग से नहीं बनाई जाती थी, बेंच और कुर्सियाँ भी नहीं होती थी। आजकल के तो स्कूल का यही सब पैमाना है, यह सब नहीं है तो स्कूल ही नहीं है। ब्लैक बोर्ड भी नहीं थे। अब बताइए तो कैसे क्या था। अलग से कक्षाएं लेने, बच्चों की हाजिरी लगाने का कोई इंतजाम भी नहीं था। सालाना इम्तिहान इम्तिहान और नियमित समय सारणी जैसी कोई व्यवस्था नहीं थी। तो बच्चा पढ़ेगा कैसे? इसका मतलब हुआ कि जो पढ़ने वाला था वही पढ़ता, ऐसा नहीं कि सर्टिफिकेट ले लिए और ज़िंदगी भर बेरोजगार घूम रहे हैं, ना घर के रहे ना घाट के रहे वाली शिक्षा व्यवस्था नहीं थी। उस समय जो पढ़ गया वो पढ़ाकू था। पाठशालाएं बरगद की छाँव में ही चलती थी, यानी पेड़ पौधे के नीचे। तो कई गांव की किसी तो कई गांव की किसी दुकान या मंदिर में कोने में या गुरु के घर पर ही बच्चों को पढ़ाया जाता था। बच्चों की फीस उनके माँ बाप की आमदनी से तय होती थी, अमीरों को ज़्यादा और गरीबों को कम। अब देखिए ये कितना इनइक्वलिटी है, कितनी समानता है यहाँ पर कि जो अमीर है उससे ज़्यादा लेंगे, जो गरीब है उससे कम लेंगे, एकदम समानता। शिक्षा मौखिक होती थी और क्या पढ़ना है यह बात विद्यार्थियों की ज़रूरत को देखते हुए गुरु ही तय करते थे। विद्यार्थियों को अलग कक्षाओं में नहीं बैठाया जाता था, सभी एक जगह एक साथ बैठते थे। अलग अलग स्तर के विद्यार्थियों के साथ गुरु अलग अलग से बात करते थे, यानी टीचर और जो गुरु का जो कम्बिनेशन हुआ, जो आपस में जो कम्युनिकेशन हुआ, एकदम ही साफ रहा होगा, वन टू वन संपर्क रहा होगा। यानी प्रत्येक गुरु को पता है उसका जो वह स्टूडेंट है वह कैसा है, उसमें क्या कमी है। एडम ने पाया कि यह लचीली प्रणाली स्थानीय आवश्यकताओं के लिए काफ़ी अनुकूल है। उदाहरण के लिए फसलों की कटाई के समय कक्षाएं बंद हो जाती थी, क्योंकि उस समय गांव के बच्चे प्रायः खेतों में काम करने चले जाते थे। अब कहिएगा कितना ख़राब हो गया कि खेत में काम कर लिया बच्चा तो पढ़ेगा क्या। जब ओल्ड मॉडल यहाँ के शहर के में बैठे हुए बच्चे कहेंगे कि कितना खराब बात बोल रहा है, लेकिन आज यही बच्चे न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया पढ़ने जाते हैं तो वहाँ के जो यूनिवर्सिटी है वह वहाँ के किसानों से ही पूछकर उनके हिसाब से समय अपने एजुकेशन या पढ़ाने का फिक्स करती है और उसमें दिन का जो टाइम है, समय है जिसमें एग्रीकल्चर का कार्य हो सके उस समय स्कूल में छुट्टी रहती है, ताकि वहाँ के जो विदेश से आए हुए बच्चे हैं वह वहाँ के खेतों में कुछ काम कर ले, ताकि उनसे उसको पैसा हो जाएगा। और वो पढ़ेंगे कब, जब काम खत्म हो जाए, नहीं रात में नाइट में पढ़ाई कर लेंगे। तो क्या समझते हैं, क्या यहाँ के लोगों की जो यह कल्चर है यह अंग्रेजों ने, अंग्रेज इंग्लैंड न्यूजीलैंड मतलब क्या, वो भी तो अंग्रेज है, उन्होंने कॉपी किया कि नहीं किया? फिर यहाँ पर क्यों यह क्वेश्चन उठता है कि यह मानवाधिकार हो गया बच्चों को नहीं, ये भाई बच्चा है तो वह तो काम करेगा ना, लेकिन ये दूसरी बात है कि उससे ज़बरदस्ती नहीं करवाएंगे, लेकिन ऐच्छिक तो वह कर सकता है। कटाई और अनाज निकाल सॉरी निकल जाने के बाद पाठशाला दोबारा शुरू हो जाती थी। इसका परिणाम यह था कि साधारण काश्तकारों के बच्चे भी पढ़ाई कर सकते थे। और आजकल क्या होता है, एक बार स्कूल से छूट गए तो छूट गए, दोबारा कोई उपाय ही नहीं है। कुछ गतिविधियां हैं, देखिए क्या है। कल्पना कीजिए कि आप 1850 से 1850 के दशक में एक गरीब परिवार में पैदा हुए हैं। आप बताएं कि सरकार द्वारा नियंत्रित पाठशाला पर आपकी क्या राय होगी। यानी उस समय जो गरीब बच्चा है वह भी पढ़ सकता था, अंबेडकर पढ़ लिए। क्या आज के समय में अंबेडकर इतना पढ़ पाते? समझने वाली बात है। क्या आपको मालूम है कि प्राथमिक स्कूलों में दाखिला लेने वाले बच्चों में से लगभग 50% बच्चे 30 से 14 साल तक की उम्र सॉरी साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते स्कूल छोड़ चुके होते हैं। यह आज की बात है। क्या आप बता सकते हैं कि इस स्थिति के कारण क्या है? आज का पश्चिमी शिक्षित शिक्षण शैली या पश्चिमी शिक्षा का जो व्यवस्था है, जो स्कूल और कॉन्वेंट का जो कल्चर आ गया है, उसी के कारण बच्चों से स्कूल छूट जाता है, दोबारा वो जाने का हिम्मत नहीं कर पाते हैं। नई दिनचर्या और नए नियम। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से उच्च शिक्षा पर था, इसलिए कंपनी ने स्थानीय पाठशालाओं के कामकाज में कभी ज़्यादा दखल नहीं दिया।
लेकिन अठारह सौ चौवन यानी जब वुड डिस्पैच आएगा के बाद कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला किया। कंपनी ने माना था कि इसके लिए मौजूदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किए जा सकते हैं। कंपनी एक नई दिनचर्या, नए नियमों और नियमित निरीक्षणों के जरिए पाठशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी। इसके लिए क्या किया जा सकता था, अब बताइए कंपनी क्या करेगी, कंपनी ने क्या कदम उठाया, हम लोग ये जानेंगे। सबसे पहले तो कंपनी ने बहुत सारे पंडितों को सरकारी नौकरी पर रख लिया। इनमें से प्रत्येक पंडित को चार से पाँच स्कूलों की देखरेख का जिम्मा सौंप दिया। अब पंडित जी भी खुश कि अब उनको वेतन मिलने लगा। पंडितों का काम पाठशालाओं का दौरा करना और वहाँ अध्यापन की स्थितियों में सुधार लाना था। प्रत्येक गुरु को निर्देश दिया गया कि वे समय समय पर अपने स्कूल के बच्चों के बारे में रिपोर्ट भेजें और कक्षाओं को नियमित समय सारणी के अनुसार पढ़ाएं। अब अध्यापन पाठ्य पुस्तकों पर आधारित हो गया, यानी गुरु जी अब गाइड हो गए, क्योंकि किताब क्या हो गया तो, तो ताजमहल कुतुब मीनार हो गया, पहले से लिखा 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 और छपा छपाया आ गया। तो अब तो गाइड चाहिए, अब टीचर नहीं चाहिए। तो आज की शिक्षण व्यवस्था क्या कहती है, गुरु टीचर क्या है, तो गाइड है। विद्यार्थियों की प्रगति को मापने के लिए वार्षिक परीक्षाओं की रूपरेखा तैयार की जाने लगी। विद्यार्थियों से कहा गया कि वे नियमित रूप से शुल्क दें और पैसा दें, यानी यह पैसा है तो पढ़िए, नहीं तो न पढ़िए। नियमित रूप से कक्षा में आएँ, तय सीट पर बैठें और अनुशासन के नियमों का पालन करें। नए नियमों पर चलने वाली पाठशालाओं को सरकारी अनुदान मिलेगी और नहीं तो जो नहीं पालन करे उसको नहीं मिलेगा। जो पाठशालाएं नई व्यवस्था के भीतर काम करने को तैयार नहीं थी उन्हें कोई सरकारी सहायता नहीं दी जाएगी। और क्या होगा, दूसरे लोग कहेंगे उसको कि यह पिछड़ गया स्कूल, यह स्कूल फेल हो गया, इस स्कूल के पास क्षमता नहीं है, इस स्कूल में उच्च क्वालिटी का पढ़ाई नहीं होता है, नई एजुकेशन नहीं है, मतलब ये स्कूल खराब है। अतः क्या होगा, उस स्कूल में बच्चे नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे तो बच्चा स्कूल वो बंद हो जाएगा। जिन गुरुओं ने सरकारी निर्देशों का पालन करने की बजाय अपनी स्वतंत्रता बनाए रखी, वे सरकारी सहायता प्राप्त करने और नियमों से चलने वाली पाठशालाओं के सामने कमज़ोर पड़ने लगे। इन नए नियमों और दिनचर्या का एक और भी नतीजा हुआ। क्या हुआ? पहले वाली व्यवस्था में गरीब किसानों के बच्चे भी पाठशालाओं में जा सकते थे, क्योंकि शालाओं की समय सारणी काफ़ी लचीली होती थी। नए व्यवस्था के अनुसार नए व्यवस्था के अनुशासन की मांग थी। क्या थी कि बच्चे नियमित रूप से स्कूल आएँ। अब कटाई के समय मौसम में भी बच्चों को बच्चों का स्कूल आना जरूरी था, जबकि उस समय गरीब घरों के बच्चे खेतों में काम करने जाया करते थे। अगर कोई बच्चा स्कूल नहीं आ पाता था तो इन्हें अनुशासनहीनता माना जाता था, यानी बच्चा पढ़ना लिखना नहीं चाहता है। यह नहीं समझते हैं कि बच्चा क्यों नहीं आया, वो हमको नहीं खोजना है, क्यों नहीं खोजना है। यह बताना है कि बच्चा तुम नहीं आए हो इसलिए तुम में ही खोट है।
राष्ट्रीय शिक्षा की कार्यसूची, केवल अंग्रेज अफसर ही भारत में शिक्षा के बारे में नहीं सोच रहे थे। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत से ही भारत के विभिन्न भागों में बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर जोर देने लगे थे। यूरोप में आ रहे बदलावों से प्रभावित कुछ भारतीयों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा भारत का आधुनिकीकरण कर सकती है। उन्होंने अंग्रेजों से आह्वान किया कि वे नए स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय खोलें तथा शिक्षा पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च करें। अब कहने वाली बात है, यह अंग्रेज खर्च करने थोड़े आए थे। यहाँ के जो लोग कह रहे हैं कि भाई आप खर्च करो, वो सही बात है कि उनको ही पता नहीं है, यह अंग्रेज तो यहाँ पर लूटने आए थे। इस दिशा में कुछ इस सॉरी इस दिशा में हुए कुछ प्रयासों के बारे में हम लोग आप अध्याय नौ में पढ़ेंगे, यानी हम लोग आगे पढ़ेंगे। बहुत सारे भारतीय पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध भी थे। महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर इसी तरह के लोग थे। ये लोग पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे। अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया, ये तो आज जानते ही हैं क्या हुआ। महात्मा गांधी का कहना था यह कि औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है। इसके प्रभाव में आकर यहाँ के लोग पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठतर मानने लगे और अपनी संस्कृति के प्रति उनका गौरव भाव नष्ट हो गया। तब तो आज फिल्मों में यो यो हनी सिंह और जितने भी हिंदी मूवी देखिए या कोई भी, उसमें जो बोलचाल का जो हिंदी भाषा है या जो पहनावा ओढ़ावा है, जो पिक्चर दिखाया जाता है, जो फोटो जिस शहर का पिक्चर या वीडियो जो क्या होता है, वो सब में सब पश्चिम को अच्छा दिखाया जाता है और पूरब को जो रियलिटी है वह तो दिखाया ही नहीं जाता। कोई रियलिटी वाला फिल्म बनाएगा तो कोई देख यहाँ के लोग ही उसको देखने न जाएंगे। अपनी संस्कृति के प्रति उनका गौरव भाव नष्ट हो गया है। महात्मा गांधी ने कहा था कि इस शिक्षा में विष भरा है, यह पापपूर्ण है, इसने भारतीयों को दास बना दिया है, इसने लोगों पर प्रभाव डाला है। उनके मुताबिक पश्चिम से अभिभूत, पश्चिम से आने वाली हर चीज़ की प्रशंसा करने वाले इस संस्थानों में पढ़ने वाले भारतीय ब्रिटिश शासन को पसंद करने लगे थे। यानी अंग्रेज जो चाहते थे कि उनका क्या हो तो जनता उनकी भक्त हो, वह इस शिक्षा के द्वारा फलीभू फलीभूत क्या हुआ तो वो उनका सपना सफल हो रहा था। लेकिन जो महात्मा गांधी हुए, इन्होंने कहा, इन्होंने उस समय इतना हिम्मत जुटाया कि वो सच बोल पाए। महात्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के पक्षधर थे जो भारतीयों के भीतर प्रतिष्ठा और स्वाभिमान का भाव पुनर्जीवित करे। तभी तो वह खादी का ही एक ही धोती पहनकर रहते थे। क्यों? क्योंकि वो खादी उनका अपना था। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्होंने विद्यार्थियों से आह्वान किया कि वे शिक्षा संस्थाओं को छोड़ दें और अंग्रेजों को बताएं कि अब वे गुलाम बने रहने के लिए तैयार नहीं हैं। आप ही समझिए कि आपका या किसी व्यक्ति का कोई पैर है, वह कितना भी कमज़ोर है, वह विकलांग है, वह कम सीधा से चल नहीं सकता है, फिर भी वह उसका अपना पैर है। उसके बदले में उसका पैर काट दीजिए और उसके बदले में उसको सोने का ही पैर लगा दीजिए। क्या वह पहले वाली पैर की तुलना में उससे बेहतर काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। वही यहाँ की पश्चिमी व्यवस्था है। यहाँ के पैर को, यहाँ के हाथ, यहाँ के दिमाग को काट दिया गया और अंग्रेज़ों ने अपने लोहे की जो दीवारें थी, जो उनका दिमाग था, उसको इसमें फिट कर दिया। शिक्षा केवल भारतीय भाषाओं में ही दी जानी चाहिए। उनके मुताबिक अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा भारतीयों को अपाहिज बना देती है। उसने उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया है और उन्हें अपनी ही भूमि पर अजनबी बना दिया है। उनकी राय में विदेशी भाषा बोलने वाले, स्थानीय संस्कृति से घृणा करने वाले अंग्रेजी शिक्षित भारतीय अपनी जनता से जुड़ने के तौर तरीके भूल चुके हैं। अब वो हाय हेलो करेंगे, प्रणाम कोई करेगा तो कहा जाएगा क्या ये तो ओल्ड मॉडल है, गांव का आदमी है। महात्मा गांधी और कस्तूरबा गांधी शांति निकेतन में रविंद्रनाथ टैगोर के साथ लड़कियों की एक टोली में बैठे हुए हैं। यह घटना 1940 के। यह देखिए, यह रविंद्रनाथ टैगोर है और यह महात्मा गांधी है, उनकी पत्नी है, क्या नाम है इनका, तो कस्तूरबा गांधी, और ये बच्चों की टोली है जिसमें गए होंगे। आगे देखिए, महात्मा गांधी के कहना था कि पश्चिमी शिक्षा मौखिक ज्ञान की बजाय केवल पढ़ने और लिखने पर केंद्रित है। यानी इसमें आपको मास्टर बना दिया जाएगा, मार डंडे के पीट पीट कर सिखा दिया जाएगा, याद करा दिया जाएगा, यह नहीं बताया जाएगा कि यह कैसे हुआ, कहाँ से हुआ और हम लोग इसमें कुछ नया कैसे करें। उसमें पाठ्य पुस्तकों पर जोर दिया जाता है, लेकिन जीवन अनुभव और व्यवहारिक ज्ञान की उपेक्षा की जाती है इसमें, यानी अनुभव और व्यवहारिक ज्ञान की उपेक्षा की जाती है। गांधी का तर्क था कि शिक्षा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विकसित होनी चाहिए, न कि कुंठित। उनकी राय में केवल साक्षरता यानी पढ़ने और लिखने की क्षमता पा लेना ही शिक्षा नहीं होती। इसके लिए तो लोगों को हाथ से काम करना पड़ता है, हुनर सीखने पड़ते हैं। आज ही देख लीजिए भारत में क्या हुआ, प्राइमरी सेक्टर और उसके बाद एक क्या हुआ, क्या आ गया भारत में, तो टर्सरी सेक्टर, यानी हर कोई बैठ कर ही आराम पसंद हो गया। यह टर्सरी सेक्टर बढ़ा, लेकिन सोचने की भी कुछ सीमाएं हैं। आप सॉफ्ट काम हर कोई में ही काम खोजे, पतला काम एकदम अच्छा काम, वैसे कहते हैं वाइट कलर जॉब, तो कम मिलेगा। सबसे अधिक काम कहाँ मिलेगा, तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। लेकिन भारत में क्या हो गया, तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर नील बटे सन्नाटा, यह जीरो लेकर बढ़ रहा है आगे। सब कुछ कहाँ से सामान आयात होता है, चीन से। कोई जहाज कुछ भी खरीदना हो कहाँ से खरीदते हैं हम लोग, रूस से, फ्रांस से, जर्मनी से, अमेरिका से। और यहाँ की मीडिया क्या कहती है, हमने चीन का ये कर दिया, हम चीन को वो कर देंगे, हम चीन से मजबूत हैं, हमने पाकिस्तान के इतने चौकी बंकर तबाह कर दिए। क्योंकि अगर अपने देश में अपने देश का ही निर्माण कार्य होता तो चीन और पाकिस्तान आज कोई समस्या ही नहीं होती, क्योंकि भारत इन सबसे मजबूत होता। लेकिन दुख की बात है कि आज भारत को चीन और पाकिस्तान से भी संघर्ष करना पड़ता है।
इसके लिए लोगों को हाथ से काम करना पड़ता है, हुनर सीखने पड़ते हैं और यह जानना पड़ता है कि विभिन्न चीज़ें किस तरह काम करती है। इससे उनका मस्तिष्क और समझने की क्षमता दोनों विकसित होती है। लेकिन हुआ क्या, भारत में सब कुछ आयात पर आश्रित हो गया, यानी बनाएगा बाहरी और यहाँ के लोग कहेंगे भाई मेरे पास पैसा है। अरे मूर्ख, पैसा है तो पैसा से आप खा थोड़े लोगे, पैसा से सामान बना थोड़े लोगे, पैसा से अगर है सामान तो खरीद सकते हो और क्या करोगे। दूसरा, साक्षरता ही शिक्षा नहीं है, गांधी जी ने कहा। यानी कि किसी को मार पीट कर सिखला दिए जाए, इस तरह से जानवर को भी सर्कस में जाकर देखिए वह सब कुछ सीखा सीख लेता है, तो क्या वह शिक्षित है, वह एजुकेटेड है? नहीं, गलत बात, वह वेल ट्रेंड है। महात्मा गांधी ने लिखा था, शिक्षा से मेरा मतलब इस बात से है कि बालक और मनुष्य के देह, मस्तिष्क, भावना के श्रेष्ठ तत्वों को सामने लाया जाए। साक्षरता न तो शिक्षा का अंत है न ही उसकी शुरुआत है, यह तो केवल एक साधन है जिसके जरिए अपने आप में शिक्षा नहीं होती। लिहाजा मैं बच्चों को शिक्षित करते हुए सबसे पहले उन्हें कोई उपयोगी हस्त कौशल सिखलाऊंगा। तभी तो प्रधानमंत्री जो आज के हैं, इन्होंने क्या किया, स्किल इंडिया मिशन लाया, क्योंकि उन्होंने कहा कि भारत में स्किल की कमी है। उन्हें शुरू से ही कुछ रचने पैदा करने के लिए तैयार करूंगा। मेरा मानना है कि दिमाग और आत्मा का सर्वोच्च विकास इस तरह की शिक्षा में ही संभव है। प्रत्येक हस्त कौशल आज की तरह केवल यांत्रिक ढंग से नहीं बल्कि वैज्ञानिक ढंग से पढ़ाया जाना चाहिए। यानी कि बच्चों को प्रत्येक प्रक्रिया के क्यों और किस लिए का पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ऐसा लिखा हुआ है तो याद कर लीजिए बस, यह गलत बात है। यह उस समय the collected works of Mahatma Gandhi के खंड में छपा था, उस समय का यह पेपर का कटिंग है। जैसे जैसे राष्ट्रीय भावना का प्रसार हुआ तो क्या हुआ उसके बाद, थोड़ा पानी पी ले। कई दूसरे विचारक भी एक ऐसी राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली के बारे में सोचने लगे जो अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था से आमूल तौर पर भिन्न थे। जैसे टैगोर का शांति निकेतन, यहाँ पे पिक्चर है, यह देखिए यह आम का पेड़ है, इसी में पढ़ा रहे हैं। शांति निकेतन में एक कक्षा चल रही है और यह 1930 के दशक का की बात है। आसपास का माहौल देखिए, चारों तरफ पेड़ और खुली जगह है, यानी कि जो पहले भारत में प्राचीन गुरुकुल की परंपरा थी उसी को जीवित करने का यह एक प्रयास था। आगे बढ़ते हैं। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने शांति निकेतन के बारे में सुना होगा जरूर। क्या आप जानते हैं कि इसकी स्थापना किसने और क्यों की थी? तो टैगोर साहब ने किया था और महात्मा नरेंद्र मोदी साहब भी गए थे कुछ दिन में, जिसमें शेख हसीना वाजिद भी आई हुई थी, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री, उसका कुछ कार्यक्रम था। रविंद्रनाथ टैगोर ने यह संस्था 1901 में शुरू की थी। टैगोर जब बच्चों सॉरी टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने से बहुत चिढ़ते थे, वहाँ उनका दम घुटता था।
उन्हें स्कूल का माहौल कैसा लगा? दमनकारी लगता था। टैगोर को ऐसे लगता था मानो स्कूल कोई जेल हो, क्योंकि वहाँ बच्चे मनचाहा कभी नहीं कर पाते थे। जब दूसरे बच्चे शिक्षक को सुन रहे होते, टैगोर का दिमाग कहीं और भटक रहा होता। कलकत्ता के अपने स्कूल जीवन के अनुभवों ने शिक्षा के बारे में टैगोर के विचारों को काफ़ी प्रभावित किया। जब वे बड़े हुए तो उन्होंने एक ऐसा स्कूल खोलने के बारे में सोचा जहाँ बच्चे क्या करें तो बच्चे अपने मन की काम कर सके, यानी बच्चे खुश रह सके, जहाँ वे मुक्त और रचनाशील हों, जहाँ वे अपने विचारों और आकांक्षाओं को समझ सके। टैगोर को लगता था कि बचपन का समय अपने आप सीखने का समय होता है। तो वह अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई शिक्षा व्यवस्था के कड़े और बंधनकारी अनुशासन से मुक्त होना चाहिए। किसको? बच्चों को। ये किसका विचार था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर का विचार था। शिक्षक कल्पनाशील हों, बच्चों को समझते हों और उनके अंदर उत्सुकता, जानने की चाह विकसित करने में मदद दे। टैगोर के मुताबिक वर्तमान स्कूल बच्चे की रचनाशीलता, चकित होने के उसके स्वाभाविक गुण को मार देते हैं। टैगोर का मानना था कि सृजनात्मक शिक्षा को केवल प्राकृतिक परिवेश में ही प्रोत्साहित किया जा सकता है, इसलिए उन्होंने कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर एक ग्रामीण परिवेश में अपना स्कूल खोलने का फैसला किया। उन्होंने यह जगह निर्मल शांति से भरी शांति निकेतन, मतलब नाम ही उनको रख दिया था शांति निकेतन स्कूल का, जहाँ प्रकृति के साथ जीते हुए बच्चे अपनी स्वाभाविक सृजनात्मक मेधा को और विकसित कर सकते थे। बहुत सारे मामलों में टैगोर और महात्मा गांधी शिक्षा के बारे में कमोबेश एक जैसी राय रखते थे, लेकिन दोनों के बीच फर्क भी थे। गांधी जी पश्चिमी सभ्यता और मशीनों व प्रौद्योगिकी की उपासना के कट्टर आलोचक थे, जबकि टैगोर आधुनिक पश्चिमी सभ्यता और भारतीय परंपरा के श्रेष्ठ तत्वों का सम्मिश्रण चाहते थे। यानी टैगोर कहते थे जो अच्छा है उसको एब्जॉर्ब कर लो, कोई ज़रूरी नहीं है कि सब लोग कुछ ही एब्जॉर्ब करेंगे, जो हम लोग अपने मुताबिक उसमें से ग्रहण कर लेंगे, जबकि गांधी जी इसके पूरे विरोधी थे। उन्होंने शांति निकेतन में कला, संगीत, नृत्य के साथ साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी की शिक्षा पर भी जोर दिया। इस प्रकार बहुत सारे लोग इस बारे में सोचने लगे कि एक राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली की रूपरेखा क्या होनी चाहिए। कुछ लोग अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था में परिवर्तन चाहते थे। उनका मानना था कि इसी व्यवस्था को इस तरह फैलाया जाए कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़ने का मौका मिले। इसके विपरीत बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो एक वैकल्पिक व्यवस्था चाहते थे ताकि लोगों को सच्चे अर्थों में राष्ट्रीय संस्कृति की शिक्षा दी जा सके। कौन तय करेगा अब कि सच्चे अर्थों में राष्ट्रीय क्या होगा? आज भी देखिए होता है कि यह इसमें राष्ट्रीयता है और इसमें राष्ट्रीयता नहीं है। इस राष्ट्रीय शिक्षा की बहस स्वतंत्रता के बाद भी जारी रही और यह आज भी जारी है। यह एक स्कूल देखिए, देखिए किसका पिक्चर है, तो कोयम्बटूर के एक प्रचारक स्कूल में खेल रहे हैं, खेल रहे बच्चे। बीसवीं सदी का आरंभ की यह पिक्चर है। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक ईसाई प्रचारक और भारतीय सुधारवादी संगठन लड़कियों के लिए स्कूल खोलने लगे थे। यानी कि स्कूल खोले, इसमें क्या होगा तो माध्यम भाषा इंग्लिश, नाम होगा क्या सेंट जोसेफ, संत संत पाल, सेंट अल्बर्ट, अजब गजब नाम सब होगा, सब कहाँ रहेगा, सब भारत में ही, और स्कूल का नाम लगेगा जैसे कि पूरा का पूरा यह यूरोप का ही स्कूल है। सब करने के लिए शिक्षा, यहाँ देखिए 1870 में शिक्षा अधिनियम लागू होने तक आमतौर पर पूरी आबादी के लिए व्यापक शिक्षा व्यवस्था नहीं थी। बाल मजदूरी बहुत पैमाने पर थी, इसलिए गरीब अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते थे। परिवार चलाने के लिए उनकी आय महत्वपूर्ण थी। स्कूल भी बहुत कम थे। ज़्यादातर स्कूल चर्च या ईसाइयों द्वारा स्थापित किए गए थे। शिक्षा अधिनियम लागू होने के बाद सरकार ने नए नए स्कूल खोलने शुरू किए और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था। थॉमस, यहाँ देखिए, थॉमस अर्नोल्ड उस दौर के सबसे महत्वपूर्ण शैक्षिक विचारकों में से एक थे। वह रग्बी नामक प्राइवेट स्कूल के मुख्य अध्यापक थे। माध्यमिक स्कूल की पाठ्यचर्या में 2000 साल पुरानी ग्रीक और रोमन शास्त्रीय कृतियों के विस्तृत अध्ययन की हिमायत करते हुए उन्होंने कहा था, मुझे हमेशा ऐसा प्रतीत होता है कि हमारे अंग्रेजी स्कूलों में जो अध्ययन क्रम अपनाया जाता है उसकी सबसे अच्छी बात यह है कि वह हमारे दिमाग को लगातार अतीत के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करता है। हर रोज़ हम भाषाओं, इतिहास और कुछ साल पहले या हजारों साल पहले के विचारों को पढ़ते रहते हैं। अर्नोल्ड का मानना था कि शास्त्रीय कृतियों के अध्ययन से दिमाग अनुशासित होता है। हमें पता चलता है इतिहास में हमारे लोगों ने कौन से अच्छे अच्छे काम किए हैं, कौन से गलत काम किए हैं। वास्तव में उस काल के ज़्यादातर शिक्षाविदों की मान्यता थी कि क्या कि इस तरह का अनुशासन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे स्वाभाविक रूप से असभ्य होते हैं, उन्हें नियंत्रित करना आवश्यक है। सभ्य वयस्क के रूप में विकसित होने के लिए उन्हें मालूम होना चाहिए कि समाज में सही क्या है और गलत क्या है, और उचित और अनुचित के आचरण में फर्क होना चाहिए। शिक्षा खास तौर से बच्चों के दिमाग को अनुशासित करने वाली शिक्षा का मकसद उन्हें इसी मार्ग पर आगे ले जाता है। तो क्या बता सकते हैं कि इस तरह के विचारों ने इंग्लैंड में गरीबों और उपनिवेशों में देशी जनता की शिक्षा संबंधित सोच को किस तरह प्रभावित किया होगा? सिंपल सी बात है, जो बगल में होगा कि अंग्रेजों ने बगल में उसके इटली में इस तरह की व्यवस्था है तो नॉर्मल बात है उसके बगल वाले देश पर भी असर पड़ेगा। वहाँ भी होगा कि भाई वहाँ वैसे सोचने वाले लोग हैं, बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं तो भारत में क्यों नहीं पढ़ाया जाए। तो यूरोप का देश कहेगा भाई हम हम भी अपने बच्चे को पढ़ाएंगे। यहाँ जोड़ा मिलाइए, यहाँ दिया हुआ है William Jones, Rabindranath Tagore, Thomas Macaulay, Mahatma Gandhi, पाठशालाएँ। तो सबसे पहले यहाँ देखिए थॉमस मैकाले, यह क्या थे? यह अंग्रेजी शिक्षा को इन्होंने प्रोत्साहन दिया और इन्हीं के कारण आज भारत में सब कुछ देख रहे हैं। विलियम जोन्स यह क्या थे? तो यह प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान यहाँ आते देखते हैं। पाठशालाएँ मतलब प्राकृतिक परिवेश में शिक्षा। महात्मा गांधी यह अंग्रेजी शिक्षा के विरुद्ध थे। रविन्द्रनाथ टैगोर और विलियम जोन्स, तो विलियम जोन्स ये क्या थे? तो यह प्राचीन संस्कृतियों का यह सम्मान करना चाहिए, किनके हिसाब से? तो विलियम जोन्स का मानना था। रविन्द्रनाथ टैगोर तो यह गुरु। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से सही या गलत कौन है? जेम्स मिल प्राच्यवादियों के घोर आलोचक थे, सही बात है, जेम्स मिल था। और एक कौन था? सॉरी, जेम्स मिल, तो यह तो मैकाले और जेम्स मिल ये लोग प्राच्यवादियों के आलोचक थे, तो हाँ प्राच्यवादियों के घोर आलोचक थे, तो हाँ सही है। अठारह सौ चौवन के शिक्षा संबंधी डिस्पैच में इस बात इस बात पर जोर दिया गया था कि भारत में उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी होना चाहिए। हाँ, वो डिस्पैच में तो यही था कि भारत में जो हायर एजुकेशन होगा वह अंग्रेजी में होगा। महात्मा गांधी मानते थे कि साक्षरता बढ़ साक्षरता बढ़ाना ही शिक्षा के सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य नहीं। महात्मा गांधी के अनुसार स्किल होना चाहिए, कौशल होना चाहिए, तब हम मानेंगे कि वह मानव शिक्षित है। रविन्द्रनाथ टैगोर को लगता था कि बच्चों पर सख्त अनुशासन चाहिए, नहीं, वह तो अनुशासन के में सख्ती के खिलाफ थे। वह बच्चों को चाहते थे कि बच्चा क्या है, वह तो खुला आकाश की तरह, उसको खुले पंछी की तरह खुले आकाश में उड़ना चाहिए, तब ना उसमें नए नए विचार आएंगे। अब विचार करना है यहाँ पर, विलियम जोन्स का भारतीय इतिहास, दर्शन और कानून का अध्ययन क्यों जरूरी था? क्योंकि यह पश्चिम से आए हुए थे, एक विद्वान थे और इनका नौकरी कहाँ मिला था? तो इनको नौकरी हो गया था यह भारत में जो कलकत्ता हाई कोर्ट था उसके जूनियर जज थे। अतः ये चाहते थे कि यहाँ के लोग भी यहाँ के जो संस्कृति थे इसके बारे में यहाँ जानना चाहते थे, अतः इसलिए इसके बारे में इन्होंने अध्ययन किया। क्यों अध्ययन किया? क्योंकि उनको पता था कि क्या यहाँ के लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा, और फ़ायदेमंद का मतलब क्या कि इससे अंग्रेजी शासन व्यवस्था सुचारू रूप से चल सके, इसलिए इन्होंने यहाँ के धर्म ग्रंथों के बारे में अध्ययन किया था। जेम्स मिल और थॉमस मैकाले ऐसा क्यों सोचते थे कि भारत में यूरोपीय शिक्षा अनिवार्य है? ये लोग यूरोपीय शिक्षा के कट्टर समर्थक थे और इन लोगों की ही बात चली। ये लोग कहते थे कि यहाँ की जो शिक्षा व्यवस्था है वह कुंठित है, वह अक्षम है, वह अपूर्ण है, इसमें कमियां हैं। नॉर्मल बात है, कमियां हैं तब ना अंग्रेज या यूरोपवासी इस क्षेत्र पर कब्जा कर चुके थे। यहाँ की शिक्षा व्यवस्था, यहाँ के साहित्य अगर परिपूर्ण रहते तो यहाँ पर भी नए नए विचार, नए नए खोज आती, लेकिन यहाँ पर तो ऐसा हुआ नहीं। यहाँ का जो शिक्षा व्यवस्था था वह आर्ट एंड कल्चर पर ही आधारित था, लेकिन विज्ञान और टेक्निकल एजुकेशन से कोसों दूर था।
महात्मा गांधी बच्चों को हस्तकला क्यों सिखाते थे? क्योंकि महात्मा गांधी के विचार में हस्तकला क्या है, हमें आत्मनिर्भर बनाएगी, तभी तो वो चरखा चलाते थे। यानी आत्मनिर्भर ही बनना शिक्षा का मूल उद्देश्य है। तो उसके लिए क्या चाहिए, प्रत्येक व्यक्ति में कौशल, सृजन क्षमता होना चाहिए। महात्मा गांधी ऐसा क्यों सोचते थे कि अंग्रेजी शिक्षा ने भारतीयों को गुलाम बना दिया? अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था ही क्यों लाया गया था? क्योंकि भारत से उनको सस्ते श्रमिक चाहिए थे, उनको घाटा लग रहा था अंग्रेजों को, और उन लोगों को यहीं से अगर सस्ते श्रमिक मिल जाएंगे तो क्या होगा कि अंग्रेज इंग्लैंड से कम से कम श्रमिक लाएंगे तो कम से कम खर्चा होगा और यहीं के लोग काम करेंगे। जब यहीं के लोग अंग्रेजी सीख जाएंगे तो क्या होगा, अंग्रेज अच्छे लगेंगे, वो क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे, कैसे रहेंगे, कैसे चलेंगे, सब कुछ वहीं का अकल होगा। अतः अंग्रेजों को एक विशाल क्षेत्र में बाजार भी मिल जाएगा, जो गांधी जी समझ चुके थे। इसीलिए गांधी जी अंग्रेजी शिक्षा का विरोध करते थे। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भी क्या हुआ, पढ़े लिखे समाज ने अंग्रेजों का विरोध नहीं किया था। तो ये करके देखें, नहीं करेंगे हम लोग। अब इसके बाद हम लोग अगली बार मिलेंगे तो चैप्टर नाइन में मिलेंगे। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगा होगा, तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।